नमस्कार दोस्तों, जब हमें वोट एक एरिया से दूसरे एरिया में ट्रांसफ़र करना होता है तो आप बी एल ओ ऐप में अभी ऑप्शन काम नहीं कर रहा है तो सही तरीका है आप voters eci portal पर लॉगिन करके आपको form 8 से इसे अप्लाई करना है। ओके, तो मैं आपको एक इमेज दिखाता हूँ ताकि आप इजीली समझ पाएँ। मान लीजिए पार्ट एक के अंदर एक एरिया है रेड क्रॉस एरिया लेफ्ट, ठीक है, और एक पार्ट टू है जिसमें रेड क्रॉस एरिया राइट है। ये रेड क्रॉस एरिया तो एक ही है, लेकिन एक एरिया क्या होता है, दो अलग-अलग पार्ट में डिवाइड हो सकता है, हो सकता है वो तीन पार्ट में भी हो। तो पार्ट एक के वोटर को पार्ट दो में शिफ्ट करने के लिए हम कैसे प्रोसेस करेंगे, तो आपको सबसे पहले voters eci पे लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद यहाँ आपको नीचे form 8 का एक ऑप्शन दिखाई देता है। ओके, मैं जूम करके आपको दिखा देता हूँ। ये है form 8, shifting of residence, इस टाइप से आपको form 8 पे क्लिक कर लेना है। यहाँ आपसे पूछा जाता है क्या आप एप्लीकेशन खुद के लिए, सेल्फ के लिए अप्लाई करना चाहते हैं या अदर, तो आप कोई भी ऑप्शन चूज कर सकते हैं। तो मैं अदर का ही ऑप्शन सेलेक्ट करूँगा। ओके, यहाँ क्या होगा, आपको वो पहचान पत्र संख्या फिल करना है जिसे आप शिफ्ट करना चाहते हैं एक पार्ट से दूसरे पार्ट में। एपिक नंबर या पहचान पत्र संख्या फिल करने के बाद आप सबमिट पे क्लिक करेंगे। यहाँ आपको उस पहचान पत्र संख्या से संबंधित पूरी डिटेल दिखाएगा, उसका state, AC, part number, serial number, ये सब। ओके, तो मैं रिकॉर्ड अगर ठीक है तो हम क्या करेंगे, नीचे ओके बटन पे क्लिक करेंगे। यहाँ आपको पार्ट नंबर, सीरियल नंबर सब दिखा देगा। ओके, तो आपको क्या करना है, shifting of residence का जो पहला ऑप्शन है वो सेलेक्ट करेंगे। यहाँ जो लास्ट वीडियो हमने देखा था उसमें आपको बताया कि दूसरी असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी में आप कैसे शिफ्ट करेंगे, लेकिन एक ही सेम ही असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी में एक पार्ट से दूसरे पार्ट में कैसे भेजना है उसके लिए हम ये ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। अब हमारा एक ही विधानसभा के अंदर ek bhag se dusre bhag mein वोट ट्रांसफर होगा। सेलेक्ट करने के बाद आप ओके पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ A B C D E चार हमें फिलअप करने हैं डिटेल्स। तो जैसे पहला सेलेक्ट करेंगे आप, यहाँ इसको थोड़ा सा जूम आउट कर देता हूँ मैं ताकि आप अच्छे से देख पाएँ। ओके, अभी क्या है कि आप जब स्टेट एसी ये कॉलम सेलेक्ट करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिक ही ये आपको दिखाई देगा। यहाँ सब कुछ फिलअप किया हुआ है, आपको कुछ भी फिलअप नहीं करना क्योंकि आपने जो पहचान पत्र संख्या फिल किया उसी की डिटेल इसने उठा ली है। अब आपको केवल नेक्स्ट पे क्लिक करना है। अब बी डिटेल्स कॉलम पे आ गए, यहाँ पे भी आपकी डिटेल्स पूरी दिखाई देगी आपको, आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर लेना है।
अब सी जो सेक्शन है सबमिट एप्लीकेशन फॉर, इसके दो हिस्से हैं। पहला तो ऑटोमेटिक टिक होने के बाद आपको कुछ चेंज नहीं करना यहाँ पे, फिर स्क्रीन को थोड़ा नीचे स्लाइड कर लेना है। यहाँ हमें वो एड्रेस फिल करना है जिसमें हम वोट ट्रांसफ़र करना चाहते हैं। ओके, जैसे मैंने आपको बताया कि एक नंबर पार्ट में मान लो हमारा वोट है, हम दो में ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, तो सबसे पहले आपको जहाँ ट्रांसफ़र करना है वहाँ की घर संख्या यहाँ फिल करनी होगी। ओके, अगर पहले पार्ट में मेरी घर संख्या दस थी तो मुझे ये चेक करना होगा कि जो नया पार्ट है उसमें घर संख्या क्या है जहां मैं शिफ्ट होना चाहता हूं, क्योंकि घर संख्या बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपको अगर नहीं पता चल रहा है तो आप जहां शिफ्ट कर रहे हैं वहां आपके जो भी रिलेटिव हैं, हस्बैंड या मदर फादर जो भी, उनके पहचान पत्र संख्या में आपको घर संख्या मिल जाएगी। ओके, तो वहाँ मान लीजिए घर संख्या है ग्यारह, तो हम सबसे पहले घर संख्या फिल करेंगे, हाउस नंबर। ओके, अब स्ट्रीट एरिया, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जो पुराना पार्ट था उसमें देखिए, जिसे मान लीजिए रेड क्रॉस एरिया लेफ्ट हिस्सा है और जो नया पार्ट है उसमें रेड क्रॉस एरिया राइट हिस्सा है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ रेड क्रॉस एरिया राइट लिख देंगे। Okay, red cross area right, इसका मतलब है कि आप जो पता यहाँ स्ट्रीट एरिया में फिलअप करें वो एग्जैक्ट फिल करें ताकि किसी बीएलओ को कंफ्यूजन ना हो। अगर मान लीजिए आपकी कोई स्ट्रीट नंबर है, मान लीजिए स्ट्रीट नंबर 23 है, तो आप यहाँ स्ट्रीट नंबर 23 लिखेंगे। कोई इंपॉर्टेंट लैंडमार्क है तो वो आप यहाँ फिल करेंगे। तो इससे क्या है, क्लियर हो जाएगा बीएलओ को कि ये कौन से हिस्से का है। और ज़्यादा इसे डिटेल से समझना चाहते हैं तो आप वोटर लिस्ट उठाइए, जिस पार्ट में आप वोट शिफ्ट करना चाहते हैं वहाँ प्रत्येक एरिया का एक अनुभाग, एक सेक्शन बना हुआ है, उस नाम से आपको पता चल जाएगा कि आपको कौन से सेक्शन में वोट शिफ्ट करना है। तो आपने ठीक से एड्रेस फिल कर दिया, रेड क्रॉस एरिया राइट, तो यहाँ नीचे ऑटोमेटिक ट्रांसलेट हो जाएगा। अब जो सिटी है वो आपको फिल करनी है। तो इस केस में क्या है कि सेम असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी में सिटी चेंज नहीं हो रही है, पोस्ट ऑफिस भी सेम रहेगा तो उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। पिन कोड भी सेम ही है तो पिन कोड भी सेम रख देते हैं। तहसील भी सेम ही है तो इसमें भी कोई चेंज नहीं है मेरे केस में। तो आप क्या करेंगे, इंपॉर्टेंट चीज़ें दो हैं, हाउस नंबर आपको ध्यान से फिल करना है और जिस मोहल्ले में आपको जाना है वो आपको केयरफुली फिल करना है। ये एड्रेस आप फिल करने के बाद यहाँ डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लीजिए एक बार, और उस पते से संबंधित आपको जो डॉक्यूमेंट है आपके पास, यहाँ लिस्ट में से आप सेलेक्ट कर लीजिए आपके पास क्या है, जैसे आधार कार्ड। ओके, अब आपको चूज़ फाइल पे क्लिक करके उस डॉक्यूमेंट को सेलेक्ट कर लेना है। आप चाहे तो पीडीएफ या जेपीजी में अटैच कर सकते हैं, बस साइज़ आपका दो एमबी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अब देखिए हमारे दो स्टेप कंप्लीट हो चुके हैं। अब तीसरा जो सबमिशन का है वो नेक्स्ट करते ही आपका कंप्लीट हो जाएगा सी का। हमारी एप्लीकेशन की डिटेल पूरी फिलअप हो चुकी है। अब डिक्लेरेशन, आप जिस स्थान से फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं वहाँ का आप नाम लिखेंगे। अब नेक्स्ट करेंगे तो नेक्स्ट करते ही आपका डिक्लेरेशन सेक्शन भी कंप्लीट हो चुका है। फाइनली हमें सबमिट करना होता है तो हमें एक कैप्चा दिखाई देता है। आप कैप्चा केयरफुली, कैप्चा फिलअप के बाद प्रीव्यू एंड सबमिट के बटन पे क्लिक कीजिए। आपको क्या होगा, पूरा फॉर्म आठ जो है वो दिखाई देगा। आप पूरा चेक कर लीजिए एड्रेस पता, और चेक करने के बाद जब आप एकदम बॉटम में आएंगे, यहाँ आपको कीप एडिटिंग और सबमिट दो बटन दिखाई देते हैं। आपको फॉर्म को अगर एडिट करना है तो कीप एडिटिंग पे क्लिक कर लीजिए, अदरवाइज आप सबमिट बटन पे क्लिक करके अपना फॉर्म सबमिट करेंगे। सबमिट करते ही आपको रेफरेंस नंबर दिखाई देगा, आप उसे नोट करके रख लीजिए ताकि आप अपना फॉर्म ट्रैक कर पाएँ। आशा करते हैं इस वीडियो से आपको कुछ हेल्प मिली होगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें और अपने दूसरे बीएलओ साथी जो वोटर साथी हैं उनके साथ शेयर करें ताकि उनको भी पता चले कि वो अपना वोट कैसे शिफ्ट कर सकते हैं, कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं ek part se dusre part mein. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, देखते रहिए आपका अपना favourite channel election guide. Bye bye.